तो आज हम पढ़ेंगे इस वीडियो में कि जो गवर्मेंट है उसका पैसा आता कहां से और कहां पैसा जाता है इसके वारे में बेसिकली आज हम समझेंगे तो देखिए यहां पर बोड रखा है एन्वाल बजट फीचर्ट तूपाई चार्ट्स डेट इंडिकेट ते गवर् का जो एक फरवरी को आता है वह दो पाई चार्टों के थूँआ हम समझेंगे कि गवर्मेंट की अर्निंग और गवर्मेंट की जो एक्षपेंडीचर है वह किस प्रकार से होते हैं और कहां से पैसा आता है इससे बिंद्द आपका जो भी एकनॉमिक्स अर्लेटेड या इसावे में कॉश्षन आता है तो दिखे यहां बोड़का रूपी कमस फ्रॉम रूपी है वह कहां से आता है basically ठीक है तो दिखे डिफ्रेंट पार्ट में बाहर रखा है अलग-अलग जगहों से पैसे आता है जैसे पहला होगा income tax income tax में overall India से हम बात करें तो 15% overall जितना भी budget है उसका 15% है वो income tax से आता है ठीक है तूसरा पार्ट है हमारा union exercise duty 7% ठीक है current data है 2024 का ठीक है हर साल यह थोड़ा वक वैदी कर जाता है तो union exercise duty है जहां पर एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है वहाँ से हमारा आता है 7% पर पर आता है थैक है अगला आता है जीएस्ट गोडस रवेस्ट यह सबसे हाइस टेक्स है देखे सेके नाइश्ट सेवंटीन परसेंट है जीएस्ट जो हम लोग पेमेंट करते हैं वह 17 परसेंट से आता है ठीक है फिर आग्या कस्टम कम दब हो जाता है एक्सपोर्ट इंपॉर्ट करने वाला और चॉस्टम कम अलोग मुल्दा गोडस अटा है और नोटेक्स रेसीट जोगी टेक्स से नहीं है लेकिन गवर्रमेंट को मिलता है वह 6% का है और जो सबसे ज्यादा है वो borrowing and other liabilities है other जो भी liabilities government की होती है वहाँ से पैसा निकल के आता है वह 34% ठीक है तो यह और यह सब क्या है समझेए आपर दिखा रखा देखे बोड़ रखा clearly source income source of government in proportion to one rupees यह एक रुपए का है यह जो सिक्का बना रखा है आप यह देख रहे है देखी मैं आपको मां बताता हूं यह अ ह्पारिव 1ौफय का सिक्का है अग रुपए का सिक्के है और यह सिक्का कैसे अलोट होता है वह पता रहे एक रुपए गब में इसाते हैं 15का इंकम टेक्स है साथ पैसे का इन्यून एक्सराइज जूटी है पंद्रह पैसे का फिर से कॉर्परेशन टे ऐसे करके एक रुपय का यह हिसाब है आपको बताया जाता है इस प्रकार से रूपीज है वो अब अब हम समझते हैं कि जो रुपीज है वो जाता कहां पर है वो तमने इंकम शनाओ लिए आप गौश्ट के समझ लेते हैं तो देखिये तो यह लोग कला इंचन से स्टार्ट करती है गवर्णम लोग जो ब्रदधा पैसन होता है वो फैंसल पर्वाइड कर वाते हैं और ब तो उसको 4% है तो पाट आफ वन रुपीज तो 4% गिवन टुआ पैंसे पर्संस पैंसन लोगों को दिया जाता है अधर एक्स्पेंडिचर आट परसेंट होता है तो फ्राइच का अपना और समझते हैं इस्टेट सेर आफ टैक्सन डिवटी इस्टेट लोगों को भी इस्टेट जो राज सरकार होती है उनको भी पैसा देना पड़ता है ठीक है ताकि वह भी एक्सपेंडिचर कर सके अथारा परसेंट उनको दिया जाता है फाइनस कमीशन के लिए 9 परसेंट दे रखा है सेंट्रल इस्टेट उसके लिए जो स्कीम समना जाते है केंदी सरकार दवारा वह 17 परसेंट है यह पैसा डिफेंस में जाता है 8 परसेंट का लोगों को सब्सिटीज दिया जाता है सब्सिटीज आप समझ सकते हैं छूट दी जाते है वह 7 परसेंट का है सेंटरली इस्पॉंसर स्कीम संकेंडरी सरकार दवर जो भी स्फॉंसर किया जाता है वह 9 परसेंट का है वहीं लास्ट आता है इंट्रेस्ट पेमेंट जिचीजों फर गवर्मेंट ब्यास देती यह लोगों को देती है और वहाँ वह जाता है in terms of one rupees clearly mentioned है आपका कि ये एक रुपे में पता रखा है आपको ठीक है तो आपको वीडियो अच्छे लगी होगी कि पैसा आता कहां से और पैसा जाता कहां से ठीक है वीडियो अच्छे लगी हो लाइक शेर एंड कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूले और कमेंट में आ उनके उपर वीडियो बनाने के लिए हम आगे बढ़ेंगे थैंक यू